खंडी अस्टाइल में जोहर दोस्तों आप सभी को तो अभी मैं जा रहा हूँ अपने फुवा के लड़के का साधी में दोस्तों तो पूरा वीडियो आप सभी देखिए मुझे काफी सुंदर लगा इसलिए आप सभी को सोचा मैंने दिखा दू इतना सुंदर स्कूल सरकारी है मेरे गाड़े में अवे तेल खतम हो गया था भी मेरा फूल हो गया है पुरा प्रस्तर आप सभी को थोड़ा सा घर के अंदर ले जाता हूं तो यह देखिए मेरे बेटा यहां पर दगे खेल रहा है और यह मेरे बुवा का लड़की का बेटी है इसका जो है सेजल नाम है और मेरे दादा सोय हुए थे और यह देखिए घर का सिड़ी है और अभी बहुत सारी साधी का परकिरियाएं यहां पर हो रहा है जैसा कि आप से भी देख रहे हैं यह मनवा भुलते हैं यहां पर और चाची जी और यह मेरा देखिक को छोटा वा लबशार ये मेरे बुवा जी का घर का कीचन है दोस्तों हैं और उसके बाद जो है अब देखिये मेरा बेटा भी चलना सिह गया है और देखिए कितना अच्छा से चल रहा है अभी थोड़ा बहुत डगमगा रहा है लेकिन एक महना के अंदर अंदर ये बैलेंस कर लेगा देख सकते हैं बहुत ही हस्ता है और सुन्दर बेटा आप सभी बताइए कैसा बेटा है मेरा और उसके बाद जो है आप सभी को मैं पास जादी वाले घर के पास और आप सभी कुछ हत से थोड़ा सा नजारा दिखाने की को क्या देखिए मेरे भूगा का गाउं है और अभी देख सकते हैं बहाराती जाने के लिए सभी लोग तयार हैं और हम भी तयार है अब हम लोग गाड़ी में बैट चुक हैं दोस्तों अभी अंधेरा इसलिए ऐसा आ रहा है और देखिए नास्ता में क्या मिला है हम लोग को और यह देखिए मेरा बड़ी पुड़वा का यह लड़का है और देखिए बाराती में एकदम लोग धूम धड़ा कर नाच रहे हैं मज़ा ले रहे हैं और यह देखिए मेरा छोटा व उड़ रहा है और यह देखिए दुल्हा का गाड़ी और आप सभी आप देखिए चल गए है और यह देखिए दुल्हन आ रही है और दुल्हन को हाथ पकड़कर चड़ाये जा रहा है और देखिए दुल्हा और दुल्हन कैसा है और इस तरह से तिलक चंदन लगाए जाता है और फिर जैमाला का कारीकरम होता है और यह देखिए वीडियो ग्राफर मैं भी थोड़ा सा ट्राय किया था वीडियो इससे करने का भाईया बहुत हाथ दर देता है इतना भार ही होता है न कि क्या होता है मैं यह देखिए अब यहां पर कारी करम थोड़ा सा चल रहा है और उसके बाद अभी तिल्लक लगाए रहा है उसके बाद थोड़ा सा मीठा खिलाए जाएगा और आप सभी देखते रहिए और मैजा लेते रहिए इस तरह से साधी होता है हमारे यहां पार आप कर दोड़ा जया है झाल झाल तो इस तरह से जैमाल का कारी करम खेतम होता है दोस्कों और इस जगह पे खाना के वेश्था था दूस्तों खाना में चिकन और मटन दोनों था और पनीद भी था और यहां पे स्वय हुए हुए लोग आप देखें नीचे सादी वो रहता और यह लोग पानी का मजा ले रहा है देख रहे हैं आप सभी और अब इस तरह से सादी खतम होता है और अब हम लोग घर के लिए निकलते हैं बारात से तो चलिए आप सब्सक्राइब को मिलते हैं अब घर पर हुए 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 ह झाल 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 झाल